कोई मसीहा तो जनाब लाना होगा। लाना होगा।
आज हम लोग बात करने वाले हैं सुरीली आवाज़ के जादूगर melody king Indian playback singer Mohammad Aziz साहब और बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध अभिनेता मजहर खान साहब का। और दोस्तों आज है मजहर खान साहब का जन्मदिन, 22 जुलाई 1955 को इनका जन्म हुआ था। तो आज हम लोग मजहर खान साहब के जन्मदिन स्पेशल में हमारे हर दिल अजीज़ मोहम्मद अजीज साहब और मजहर खान साहब की शानदार जोड़ी की शानदार गीतों के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं।
डरते नहीं हम प्यार करने वाले।
वैसे देखा जाए तो मोहम्मद अजीज साहब ने बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध अभिनेता मजहर खान साहब के लिए पहली बार अपनी आवाज़ दी 1985 में और फिल्म का नाम है शिवा का इंसाफ और गीत के बोल हैं वक्त आ गया है इनकलाब लाना होगा। और इस गीत को बहुत अपनी खूबसूरत आवाज़ में मोहम्मद अजीज साहब, सुरेश वाडकर साहब और नंदू भेंडे जी की जोड़ी ने अपनी आवाज़ दी और ये गीत पिक्चराइज हुआ मजहर खान, विनोद मेहरा और परीक्षित साहनी साहब पे। वैसे तो इस फिल्म का संगीत आर डी बर्मन साहब ने दिया था और लिरिक्स गुलशन बावरा साहब ने दिया था।
वक्त आ गया इनकलाब लाना होगा। लाना होगा।
और इस फिल्म के साथ ही और ऐसी कई फिल्में आई जिन फिल्मों में मोहम्मद अजीज साहब ने मजहर खान साहब के लिए अपनी आवाज़ दी। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को 1985 की ही फिल्म रहम दिल जल्लाद तो याद ही होगा और इस फिल्म में भी मोहम्मद अजीज साहब ने मजहर खान साहब के लिए एक बहुत ही खूबसूरत गीत गाया। गीत के बोल हैं जा पोरी जा और इस गीत को मोहम्मद अजीज साहब और उषा टिमोटी जी की जोड़ी ने अपनी आवाज़ दी और संगीत अजय स्वामी जी ने दिया और लिरिक्स कैसर जी ने दिया। और ये गीत भी बहुत ही बेहतरीन है। तो आइए एक झलक इस गीत की तरफ।
ए आला रे आला साहिबा आला झाला रे झाला।
तो दोस्तों बस ये 1985 की दो ही फिल्में हैं जिनमें मोहम्मद अजीज साहब ने बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध अभिनेता मजहर खान साहब के लिए अपनी आवाज़ दी है, जिन्हें आप चाहकर भी नहीं भूल पाएंगे। तो दोस्तों आप लोगों की इनकी जोड़ी जो है वो कैसा लगा एक बार हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज है बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध अभिनेता मजहर खान साहब का जन्मदिन, तो हम लोगों की तरफ से मजहर खान साहब को जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। और आप जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हम लोगों की यही दुआ है। तो दोस्तों और ऐसे ही जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारे वीडियो वॉचिंग करने के लिए।